Hello friends, welcome back to my channel Deep_Classes, जिसमें हमारा आज का टॉपिक है MHD-7 की यूनिट 1 से क्वेश्चन नंबर 4, जो है टिप्पणी कीजिए। इस क्वेश्चन के कुछ पॉइंट्स को हम अपने पहले के वीडियो में जान चुके हैं। आज हम इसके नेक्स्ट 2 पॉइंट्स को जानेंगे। लेकिन हमारा आज का टॉपिक स्टार्ट करने से पहले मेरी आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लें, जिससे हमारे आने वाले वीडियो के सभी नोटिफिकेशंस आप तक पहुंच सके। साथ ही साथ हमारे इस चैनल पे आपको MHD से रिलेटेड अदर टॉपिक्स पर भी वीडियोस देखने को मिलेंगे। उसके लिए आप हमारी चैनल की playlist में जाकर उन्हें देख सकते हैं। तो चलिए बिना देरी किए हम अपना आज का टॉपिक स्टार्ट करते हैं। आज हम जिन टॉपिक्स पे टिप्पणी को जानेंगे वो है भाषा शिक्षण में संप्रेक्षण का महत्व और जनसंचार। सबसे पहले जानते हैं भाषा शिक्षण में संप्रेक्षण का महत्व। तो समाज भाषाविदों ने यह अनुमान लगाया है कि संपूर्ण विश्व में शत प्रतिशत जनसंख्या द्विभाषी है। इतिहास में अन्य भाषा शिक्षण का विषय अत्यंत ही चिंतन का विषय रहा है। यहाँ तक कि एक ही भाषाई समाज में व्यक्ति पीढ़ी दर पीढ़ी भाषा का अधिगम करता जाता है। भाषा शिक्षण का प्रश्न मूलतः अन्य भाषा शिक्षण के संदर्भ में ही ठहरता है। फलतः भाषाविदों ने विभिन्न शिक्षण विधियों का प्रयोग किया। व्याकरण, अनुवाद विधि, स्थिति परक भाषा शिक्षण विधि, प्राकृतिक विधि, प्रत्यक्ष विधि, संदर्भ परक भाषा शिक्षण आदि। संदर्भ परक भाषा शिक्षण पर नोम चॉम्स्की की स्थापना का प्रभाव है। कुछ भाषाविदों ने भाषा शिक्षण के संदर्भ में संप्रेक्षण को महत्व दिया। इन भाषाविदों में होविट, बुमफिट आदि महत्वपूर्ण हैं।
भाषा मूलतः एक संप्रेषण व्यापार है, अतः इसकी शिक्षण की पूर्णता एवं रोचकता का तभी क्रियान्वयन होगा जब उसे संप्रेषण परक संदर्भ में व्यवहृत किया जाए। अर्थात किसी भाषा को सीखने के लिए यदि शिक्षार्थी द्वारा उस भाषा को संप्रेषण के रूप में प्रयोग किया जाएगा तो भाषा की शैली को, उसके मुहावरों को तथा उसके पर्याय शब्दों को, अर्थों को शिक्षार्थी अच्छी तरह से समझ सकता है। अतः भाषा शिक्षण के संदर्भ में संप्रेषण का महत्व निर्विवाद है। संप्रेषण को आज भाषा शिक्षण में केंद्रीय मान लिया गया है। समाज BHASAVIGYAN एवं शैली विज्ञान ने विकास ने संप्रेषण सिद्धांत को बहुआयामी बना दिया है। इस सिद्धांत को रोमन याकोबसन ने खोलने का काम किया है। संप्रेषण की शुरुआत इस प्रक्रिया से होती है जिसमें कोई व्यक्ति किसी संदेश को समझकर उसे अपेक्षित भाषा रूप में इस तरह करता है कि उसे समझ सके, उसे विकोडीकृत कर सके। संप्रेषण के प्रारूप में एक बात बार-बार कही जाती है कि हम भाषा के द्वारा कुछ ना कुछ करते हैं। संप्रेषण सिद्धांत में यह बात भी सामने आती है कि बिना भाषा के प्रयोग के भी संप्रेषण किया जा सकता है। अर्थात भाषेतर संप्रेषण की बातें करते समय हाव भाव, इशारे, आंगिक क्रियाएं आदि महत्वपूर्ण हो उठती है। इस प्रकार का संप्रेषण प्रयोक्ता की भाषाई समाज की सांस्कृतिक पहचान होती है। अतः इस क्रियाकलाप को भी भाषा शिक्षण के अंदर समेट लिया गया। भाषा विद्वान ब्रूफिट ने संप्रेषण को महत्व देते हुए संप्रेषणात्मक भाषा शिक्षण को स्वीकृत किया है। संप्रेषण के घटकों से मिलकर ही संप्रेषण परक क्षमता का निर्माण होता है और संप्रेषण परक क्षमता के अर्जन का तात्पर्य है भाषा कौशलों का ऐसा विकास जिसमें संज्ञानात्मक एवं व्यवहारवादी दोनों ही पक्ष समाहित हो। संज्ञानात्मक पक्ष भाषा प्रयोग को भाषा व्यवस्था से प्राप्त करता है। इस बात से संप्रेषण सिद्धांत को इनकार नहीं है। दूसरी ओर सामाजिक नियमों से नियंत्रित वाक को भी यह अपने अंदर समेट लेता है। इसका व्यवहारवादी पक्ष भाषा संरचना को धारा प्रवाह प्रयोग में ढालने का यत्न करता है। भाषा शिक्षण के संदर्भ में संप्रेषण परक उपागमों की चर्चा करते हुए महान भाषा वैज्ञानिक पीफो ने भाषा शिक्षण में संप्रेषण के महत्व को बतलाया है। संप्रेषण परक क्षमता के पहलुओं पर स्टर्न ने प्रकाश डालते हुए संप्रेषण के अंतर्गत किसी भाषाई समाज की सामाजिक परिस्थिति एवं प्रकृति का अनुमान करने की क्षमता को स्वीकार करते हुए संप्रेषण परक शिक्षण पर बल दिया है। अतः यह कहा जा सकता है कि भाषा शिक्षण का सबसे व्यावहारिक कुशलतापूर्ण अधिगम संप्रेषण परक शिक्षण से ही संभव है। अब आते हैं जनसंचार पर। तो संप्रेषण की पहली दशा को मात्र संचार कहते हैं, लेकिन जब एक या अनेक व्यक्तियों द्वारा बहुत लोगों या बड़े समुदाय तक अपनी बात पहुंचाई जाती है तो उसे जनसंचार कहते हैं। यह जनसंचार होता तो भाषा के रूप में है, लेकिन विभिन्न माध्यमों के सहारे होता है। यदि व्यक्ति द्वारा श्रोता को सीधे संबोधित किया जाता है तो वह किसी माध्यम की अपेक्षा नहीं रखता, लेकिन जब समाचार पत्र, रेडियो, दूरदर्शन आदि के माध्यम से व्यक्त किया जाता है तो इन सबको जनसंचार माध्यम कहते हैं। जनसंचार माध्यमों का मुख्य उद्देश्य होता है जनता के बीच अथवा जनता तथा शासन तंत्र के बीच संवाद बनाए रखना।
जनउपयोगी सूचनाएं जनता तक पहुंचाना, जनमत तैयार करना, राजनीतिक जागरूकता लाना, जनता को प्रबुद्ध बनाना, जन शिक्षा का लाभ जनता तक पहुंचाना तथा व्यापक अर्थ में राष्ट्रीय भावना और विश्व बंधुत्व की चेतना को प्रश्रय देना। शोक से लेकर हर्ष तक, समाचार और संपत्ति से लेकर विपत्ति तक की सूचना जन जन तक पहुंचाने के आज एकमात्र विकल्प है जनसंचार के माध्यम। तो जनसंचार के दो माध्यम मान्य हैं, पहला मुद्रित माध्यम और दूसरा इलेक्ट्रॉनिक माध्यम। प्रथम के अंतर्गत समाचार पत्र आते हैं और दूसरे के अंतर्गत रेडियो, दूरदर्शन, फैक्स, इंटरनेट आदि आते हैं। जनसंचार का रूप चाहे श्रव्य हो चाहे दृश्य हो, प्रत्येक दशा में भाषा का सहारा लिया जाता है, लेकिन संचार माध्यम भाषा के एक व्यवस्थित रूप को ही चुनते और प्रयोग में लाते हैं। बोलचाल की व्याकरण शिथिल भाषा अथवा अति विशिष्ट साहित्यिक या तकनीकी शब्दावली प्रधान ज्ञान विज्ञान की भाषा संचार माध्यमों के अनुकूल नहीं होती है। तथ्यों की रोचकता, समझ एवं जन सुलभ भाषा के प्रयोग से ही जनसंचार का उद्देश्य परिपूर्ण होता है। अतः जनभाषा में ही जनसंचार सुलभ रूप से उपस्थित हो सकता है। आज हिंदी भाषा के बोलचाल का रूप परिवर्तित होने पर भी वह जनसंचार के माध्यमों से अपनी वैश्विक उपस्थिति दर्ज करा रही है। इसी के साथ हमारा आज का टॉपिक यही खत्म होता है, जिसमें हमने जाना जनसंचार और भाषा शिक्षण में संप्रेषण के महत्व पर टिप्पणी। अगर हमारा आज का वीडियो आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही साथ हमारे अदर वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल की playlist में जाकर उन्हें देख सकते हैं। तो चलिए, अगर हमारा आज का वीडियो आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.